हाय फ्रेंड्स, मैं एक और वीडियो के साथ आ गई। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। सो let's go. Okay, तो अभी रिसेंटली मुझे पिंपल निकला आया था क्योंकि मेरी स्किन सेंसिटिव है एंड प्लस बहुत ज़्यादा पोल्यूशन एंड ऑयली ये सब चीज़ें हैं, तो इस वजह से पिंपल निकल आया था। तो इसके लिए मैंने बहुत अच्छा एक मास्क बनाया था। इसमें आपको लहसुन लेना है और हल्दी लेनी है और हनी लेना है। जो लहसुन है आप उसको काट भी सकते हो, नहीं तो उसको आप हल्का सा पीस भी सकते हो। उसका रसा ही आपको अप्लाई करना और ये तीन दिन तक अप्लाई करना है आपको। आप इसे दो बार भी अप्लाई कर सकते हो, नहीं तो एक बार भी, क्योंकि आपके पिंपल के ऊपर आपका पिंपल कैसा है, छोटा या बड़ा है। और इवन आप जो लहसुन होता है उसका जो छोटा सा हिस्सा होता है वाइट वाला, उसको काट कर आप अपने पिंपल के ऊपर रात को अप्लाई करके भी सो सकते हो, मतलब कि चिपका कर सो सकते हो। हाँ, सुनने में थोड़ा अजीब लग रहा है, लेकिन मैंने इसे यूज़ किया था और इससे मुझे बहुत अच्छा इफ़ेक्ट हुआ। इवन मेरे को इचिंग भी नहीं हो रही और जो मेरा पिंपल था अपने आप ही धीरे धीरे ठीक हो गया। तो ये बहुत अच्छा एक तरीके से है, आप इसे यूज़ कर सकते हो, लेकिन जब आपको पिंपल हो या एक्ने हो तभी यूज़ करना है, वैसे आपको यूज़ नहीं करना है, क्योंकि जब आप इसे अप्लाई करोगे हो सकता है आपको जलन हो थोड़ी देर के लिए या आपको एकदम आपकी स्किन रेड हो सकती है, तो that's normal. आपको सिर्फ टेन मिनट्स नहीं तो फिफ्टीन मिनट्स रखना है, फिर नॉर्मल वॉश आउट कर लेना है, that's it. और ये जो पेस्ट है आप इसको बना सकते हो, बनाकर आप थ्री डेज़ के लिए स्टोर करके रख सकते हो फ्रिज में, नहीं तो आप फ्रेश टू फ्रेश बनाकर भी यूज़ कर सकते हो और इससे आपको बहुत अच्छा असर मिलेगा। और जैसे कहते हैं ना, थ्री डेज़ का पीरियड होता है किसी भी मास्क का या कोई भी आप यूज़ कर सकते हो। अगर आपका पिंपल बहुत टाइम से है तो आपने जैसे थ्री डेज़ तक यूज़ किया, फिर आपने थोड़ा सा गैप कर लिया, फिर थ्री डेज़ आप यूज़ कर सकते हो और रिजल्ट्स आपको बहुत अच्छे मिलेंगे। एंड प्लस आपकी जो स्किन है वो भी काफ़ी क्लीन अप हो जाएगी और अगर आपको पिंपल जैसे फिर से सिम्टम्स दिखने को भी हो रहे होंगे तो वो भी काफ़ी क्लीन अप हो जाएंगे, क्योंकि क्योंकि जो लहसुन है आपको पता है उसके बहुत अच्छे फ़ायदे होते हैं। होम मेडिसिन में भी यूज़ करते हैं, लाइक आयुर्वेदिक मेडिसिन में भी यूज़ करते हैं, प्लस खाने में भी यूज़ करते हैं। हनी आपको बेनिफिट पता है, प्लस आपको हल्दी के अच्छे बेनिफिट्स पता है। तो इन सबको यूज़ करने से आपकी जो स्किन के ऊपर पिंपल्स है वो अच्छे से ठीक भी हो जाएगा। प्लस आपको लोगों को जिनको पिंपल्स होते हैं वो दवाइयाँ यूज़ करते हैं, नहीं तो तरह तरह के जो मास्क होते हैं उनको यूज़ करते हैं। कई बार उनसे उन लोगों को इतना फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन ये जो ट्रीटमेंट है इससे आपको हंड्रेड वन परसेंट फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि मैंने अप्लाई किया था और मुझे काफ़ी अच्छा रिलीफ मिला और मुझे अभी कोई भी प्रॉब्लम नहीं है और मेरी स्किन काफ़ी बेटर भी होगी इससे।
और इवन अगर आप देखो तो जैसे पिंपल कईयों को होता है, कईयों को दर्द होता है, खुजली होती है, क्योंकि पिंपल एक जो चीज़ है वो अच्छी चीज़ नहीं है, क्योंकि जब पिंपल फटता है तो कई बार बहुत अपने निशान भी छोड़ देता है। तो इस चीज़ को ठीक भी हो सकता है और आप ये यूज़ करोगे वो भी अच्छा हो जाएगा आपके लिए। लेकिन आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, आप ये थ्री डेज़ तक जब यूज़ करो तो प्लीज़ आप अवॉइड करना, कोई आप ऑयली चीज़ ना खाओ या कोई आप बाहर की चीज़ ऐसी मत खाओ, क्योंकि पिंपल ज़्यादातर ऑयली स्किन पे ही होते हैं और प्लस अगर हम ध्यान नहीं देते तो इससे ये चीज़ें हमारी ख़राब भी हो जाती, तो फिर हम हमें उतने ही काम करने पड़ते हैं। तो अगर आप ये छोटी मोटी बातों का ध्यान रखोगे तो आपको ठीक रहेगा। तो hope you like my this video, please like and subscribe my channel. Bye.